MS University की Commerce Faculty में दिये गए ओनलाइन परिणामों में कई छात्रों को परिणाम नहीं मिलने पर AGSU ने आज आवेदन दिया कोरोना महामारी के बीच MS University में इस वर्ष परिणाम छात्रों को ओनलाइन भेजे गए है First year become ETKTK marks based progression का परिणाम कई छात्रों तक पहुचा नहीं है इस मामले AGSU ने Commerce Faculty के दीन को आवेदन दे कर मामले पर प्रबंधन का द्याना करशन कराया जी आज जैसे Commerce Faculty के सभी छात्रों का merit-based progression आया है उसी हिसाब से बहुत सारे छात्रों ऐसे है जिसका email में उसका result नहीं बताया है तो आज AGSU ग्रूप के द्वारा डीन सर को एक आवेदन दिया गया कि जो भी छात्रों का merit-based progression का इसाब से जो आपने result दिया है बहुत सारे छात्रों को नहीं आया है उसका email तो आप जो भी छात्रों का mail में problem आ रहा है और यहां से जो result नहीं दिया गया है जल्दी जल्दी आप रिजल्ट को पहुचा दिये और जो छात्रों अपनी मुझवन में है वो छात्रों को मुझवन ही दूर करके वो छात्रों के साथ नहीं दिया जाए